Guys, welcome to the channel of Career Quest and आज की इस न्यूज़पेपर एनालिसिस वीडियो में आई वेलकम यू ऑल. तो आज ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ अक्टूबर को हम इंडियन एक्सप्रेस का दिल्ली एडिशन की जो इम्पोर्टेंट न्यूज़ है वो डिस्कस करने वाले हैं एज़ यूजुअल। तो आज की जो सबसे पहली न्यूज़ है, इंपॉर्टेंट न्यूज़ है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, वो है कि PM launches mega health infrastructure missions. ठीक है, तो यहाँ पे हमारे जो ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर हैं मिस्टर नरेंद्र मोदी, उन्होंने अपनी लोकसभा कॉन्स्टिट्यूएंसी से एक नए मिशन को जो है इनॉग्रेट किया है और इस मिशन का नाम है Ayushman Bharat health infrastructure mission. तो इस मिशन के अंडर जो है वो विलेज से लेके all the way to, uh, cities जो है नेक्स्ट फोर और फाइव इयर्स में जो हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर है, यानी आपके हॉस्पिटल्स हो गए, आपके जो है, अ, टर्शरी केयर सेंटर्स हो गए या आपके प्राइमरी हेल्थ सेंटर्स हो गए, हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर्स हो गए, उन सबको जो है अपग्रेड करेंगे और जहाँ पे रिक्वायर्ड है वहाँ पे जो है उन्हें बिल्ड किया जाएगा। So this is an entire mission जिसमें बहुत ही ज़्यादा जो है पैन इंडिया काम चलेगा and the entire budget of this project is sixty four thousand crore. ठीक है, तो ये उन्होंने अपनी लोक, लोकसभा कॉन्स्टिट्यूएंसी जहाँ से वो एमपी इलेक्ट होके आते हैं वाराणसी से जो है इनॉग्रेट की है। और इसी के साथ साथ उन्होंने इनॉग्रेट किया है यूपी में नौ मेडिकल कॉलेजेस का। Yes, there will be nine new medical colleges that will be built in UP. Different different districts में ये नाइन मेडिकल कॉलेजेस होंगे, तो उन सब का भी जो है इनॉग्रेट इन्होंने किया है। ठीक है, अब ये जो यहाँ पे Ayushman Bharat health infrastructure mission है, जिसको मैंने अभी यहाँ पे आपके सामने हाईलाइट किया है, इस मिशन में जो है डिफरेंट फेजेस होंगे। तो जो सबसे पहला फेज होगा उसमें क्या होगा, उसके दो एस्पेक्ट्स होंगे। कौन-कौन सा, कि पहले तो क्रिएशन ऑफ फैसिलिटीज़ करेंगे फॉर डायग्नोस्टिक्स। डायग्नोस्टिक्स मतलब कि जहाँ पे बीमारी का जो है इलाज किया जाएगा, डिटेक्ट करके फिर उसका जो है आगे इलाज किया जाएगा। एंड उसके अलावा जो है आपके ट्रीटमेंट होगा by opening health and wellness centres. अब हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर क्या है, देखिए आपने हेल्थ सेंटर सुना होगा, आपने पीएचसी सुना होगा, प्राइमरी हेल्थ सेंटर जिसको हम डिस्पेंसरीज वगैरह कह रहे हैं। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इसमें कंसेप्ट में थोड़ा सा चेंज ये लेके आए हैं कि अब उन्होंने हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर बनाने शुरू कर दिए हैं। यानी हेल्थ सेंटर आप तब जाते हो जब आप बीमार हो जाते हो। हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर में बेसिकली आपकी बीमारी का इलाज तो किया ही जाता है, साथ-साथ आपको जो है एक हेल्दी लाइफस्टाइल जो है अडॉप्ट करने के लिए जो है वहाँ पे एनकरेज भी किया जाता है। जैसे वहाँ पे जो डॉक्टर्स होते हैं या हेल्थ केयर वर्कर्स होते हैं वो आपको बता दे, है वो करेंगे, गाइड करेंगे कि कैसे जो है आप अपना वर्क रूटीन एडजस्ट कर सकते हैं, कैसे उसमें ज़्यादा फिजिकल एक्टिविटी, अच्छा खाना, अच्छा न्यूट्रिशन डालने से, एक बैलेंस जो है वर्क रूटीन और बैलेंस डाइट रखने से आप बीमारी को प्रिवेंट भी कर सकते हैं। Because हमें यहाँ सिर्फ अच्छा इलाज नहीं करना है, we have to protect all together diseases from incurring. ठीक है, तो इसीलिए जो है ये किया जाएगा। और इस चीज़ के लिए आप देखेंगे कि thirty five thousand new critical जो केयर रिलेटेड बेड होते हैं, जैसे हम आईसीयू बेड्स या और भी उससे अलग ऊपर के लेवल के जो हमारे केयर जो वो होते हैं, इक्विपमेंट्स वगैरह होते हैं, तो उस चीज़ के लिए thirty five thousand new critical care beds जो हैं वो भी ऐड किए जाएंगे in six hundred districts of India. ठीक है, तो इंडिया में करीब करीब आज के टाइम पे साढ़े छः सौ के करीब डिस्ट्रिक्ट्स हैं, तो six hundred districts of India में पैंतीस हज़ार से भी ज़्यादा जो हैं क्रिटिकल केयर बेड्स जो हैं ऐड किए जाएंगे। इसके साथ साथ फ्री कंसल्टेशंस मिलेंगी ओपीडीज़ के थ्रू। ठीक है, और आगे आने वाले टाइम में इसी इंफ्रास्ट्रक्चर को यूज़ करते हुए टेस्ट और मेडिसिन्स जो हैं वो भी फ्री करने की बात की जा रही है। तो बेसिकली यहाँ पे एक पूरा आइडिया ये है कि गवर्नमेंट जो है हेल्थ स्ट्रक्चर, हेल्थ सेक्टर में और हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर पे काफ़ी बिग जो है वो स्पेंडिंग करने वाली है। जो थर्ड एस्पेक्ट होगा इस मिशन का वो ये होगा कि इसमें जो है रिसर्च और डेवलपमेंट पे भी काफ़ी ज़ोर दिया जाएगा। और इसमें जो रिसर्च की जो प्रायोरिटी एरियाज रहेंगे वो रहेंगे कि फ्यूचर पेंडेमिक्स कौन-कौन से हो सकते हैं और इनको कैसे प्रिवेंट किया जा सकता है। ठीक है, तो एक्सपेंशन होगी किसकी, रिसर्च इंस्टीट्यूशंस की। जैसे आप देख सकते हैं कि चंडीगढ़ में एक P G I M E R है, post graduation institute for medical education and research, तो वहाँ पे रिसर्च भी होती है। तो that is why it is a tertiary level facility. AIIMS है, एम्स में भी रिसर्च चलती है, तो उस चीज़ के लिए भी एक्सपैंड किया जाएगा कि ये बहुत कम ना रहे इंडिया में, इन ये जो रिसर्च इंस्टीट्यूशंस है इन पे भी अच्छा खासा जो है एक फोकस दिया जाएगा। सो अगेन ताकि गवर्नमेंट जो है आने वाले टाइम में किसी भी तरीके की कोई फ्यूचर पैंडेमिक के लिए तैयार रहे। ठीक है, तो ये थी आज की सबसे पहली इंपॉर्टेंट न्यूज़। तो आप याद रखिएगा, इसके अलावा एक आयुष्मान भारत, ठीक है, जन आरोग्य योजना पीएमजे, ये चल रही है। तो इसके अंडर आपको पता ही है हर फैमिली को फाइव लाख रुपीस पर ईयर का जो है एक हेल्थ इंश्योरेंस प्रोवाइड किया गया है और इसमें करीब करीब फिफ्टी करोड़ बेनिफिशरीज जो हैं उनको ऐड किया जाएगा। ठीक है, तो ये one of the world's largest health insurance scheme है, आयुष्मान भारत जन आरोग्य योजना। ठीक है, तो ये क्या है, हेल्थ इंश्योरेंस के लिए या हेल्थ सेक्टर के लिए आप कह सकते हैं कि ये एक स्कीम है।
राइट। ओके, चलिए let's move on to the next news. So our next news is कि पीएम जो हैं वो अटेंड करेंगे एशियन इंडिया का समिट। अब ये एशियन और इंडिया का समिट कौन सा क्या है और क्या चीज़ है? एशियन बेसिकली जो है that is a acronym, acronym for, इसका मतलब है association of South East Asian Nations. तो ये एक साउथ ईस्ट एशियन नेशंस, जो 10 साउथ ईस्ट एशियन नेशन है, इसमें टोटल 10 कंट्रीज आते हैं। तो इन 10 कंट्रीज की अपनी एक एसोसिएशन है, उसके साथ जो है एक हमारा स्ट्रेटेजिक लेवल डायलॉग जो है वो होता है। तो this will be eighteenth ASEAN India summit. और ये होगा कैसे? ये वर्चुअली होगा। तो इसको होस्ट कौन कर रहा है? इसको होस्ट कर रहे हैं सुल्तान ऑफ ब्रुनेई। तो अब ये जो एशियन कंट्रीज है इनमें 10 कौन-कौन से कंट्रीज आते हैं? देखिए म्यांमार से शुरू करते हुए Thailand, Indonesia, Laos, Cambodia, Vietnam, Philippines, Manila, oh sorry Philippines के साथ साथ आप इंडोनेशिया और इसके साथ ब्रुनेई दारुसलाम, ठीक है। तो ये सारे जो कंट्रीज़ हैं ये सब के सब एशियान कंट्रीज़ हैं। और इन एशियान कंट्रीज़ की जैसे हमारी साउथ सार्क एक बॉडी है ना, वैसे ही इनकी एक एशियान है। तो इन एशियान का जो हेडक्वार्टर्स है वो आपको जकार्ता इंडोनेशिया में देखने को मिलेगा। तो जकार्ता इंडोनेशिया में इस बॉडी का या इस ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर्स है, ठीक है। तो ये जो है वर्चुअली इस बार अटेंड करेंगे हम, हमारे जो है प्राइम मिनिस्टर, और इसमें बाकी जो 10 एशियन कंट्रीज हैं उनके भी हेड ऑफ स्टेट या हेड ऑफ गवर्नमेंट पार्टिसिपेट करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं it is a head of state और हेड गवर्नमेंट जो मीटिंग है, ठीक है। और इंडिया की एशियान के साथ जो स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप बनी है वो 2012 ऑनवर्ड्स बनी है। अगर आपको याद हो तो हमारे यहाँ रिपब्लिक डे पे भी एक बार 10 के 10 एशियन कंट्रीज़ के हेड्स को जो है एज अ चीफ गेस्ट बुलाया गया था, which was unprecedented, जो कि इंडिया में पहली बार हुआ था कि 10 कंट्रीज़ के हेड्स को जो है as a chief guest on Republic Day बुलाया गया था। तो ये इंडिया का जो है एक्ट ईस्ट पॉलिसी जो है उसी के अंडर ये एक इनिशिएटिव था कि we will act east. और दूसरी बात, एशियन कंट्रीज़ ने यानी इस एसोसिएशन ने इंडिया के साथ एक एफटीए भी साइन कर रखा है which is already in force. तो हमारा इनके साथ एक फ्री ट्रेड अग्रीमेंट भी है।
ठीक है, तो आप यहाँ पे रखिएगा। और इस बार के जो एरियाज होंगे फोकस में वो क्या होंगे? Covid nineteen and health, trade and commerce, connectivity, education and culture. ठीक है, इसी के साथ साथ पीएम जो है वो अटेंड करेंगे सिक्सटीन्थ ईस्ट एशिया समिट। अब ईस्ट एशिया समिट जो है ये उन कंट्रीज के साथ होता है जिन कंट्रीज के साथ एशियान का एफटीए है। तो ईस्ट एशिया समिट में एक इंडो पैसिफिक वाले जितने कंट्रीज हैं, यानी यूएस, ठीक है, उसके साथ साथ ऑस्ट्रेलिया, जापान, साउथ कोरिया, ये सब जो हैं इस इनके अलावा और कंट्रीज़ और एशियान के कंट्रीज़ और इंडिया जो है इन सब इसका मेंबर है ईस्ट एशिया समिट का। तो ये भी पीएम जो है अटेंड करेंगे, राइट। ऑलराइट, चलिए let's move on to the next. अब गवर्नमेंट ने एक प्रोग्राम लॉन्च किया था जिसका नाम था निपुण भारत। अब इस निपुण भारत के अंदर टारगेट क्या था? तो निपुण भारत जो है अगेन एक एक्रोनिम है, it stands for national initiative for proficiency in reading with understanding and numeracy. तो हुआ क्या था, हमारी ना एनुअल एक रिपोर्ट आती है, काफ़ी फेमस रिपोर्ट है, एसर रिपोर्ट, आपने देखा होगा, annual survey of education report. तो इस एसर रिपोर्ट में बताया गया कि इंडिया में जो फिफ्थ क्लास का बच्चा है ना, जो पढ़ रहा है, उसको सेकंड क्लास के मैथ के सम सॉल्व करने में दिक्कत आ रही है, और वो थर्ड क्लास का इंग्लिश का जो टेक्स्ट है उसे ढंग से रीड भी नहीं कर पा रहा है, समझने की बात तो आप छोड़ ही दीजिए। तो उसी चीज़ को एड्रेस करते हुए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने ये निपुण भारत जो प्रोग्राम है ये लॉन्च किया था। और इसमें इन्होंने टारगेट क्या किया कि हम जो है क्लास थर्ड तक के बच्चे को एक इंश्योर करेंगे कि उसकी एजुकेशन जो है वो काफ़ी अच्छी क्वालिटी की हो, ताकि उसे basic comprehension and mathematical skills जो हैं वो आते हों। ठीक है, तो इस चीज़ के लिए ये निपुण भारत प्रोग्राम जो है लॉन्च किया गया है कि ये जो हमारी इतनी बड़ी कमियां हैं कि बच्चे क्लास तो वो आगे प्रमोट तो हो जाते हैं, बट उनको अपनी जो क्लासेस हैं उनका मेन जो पर्पस है वही सॉल्व नहीं हो पा रहा है, उनको बेसिक रीडिंग स्किल्स और बेसिक न्यूमरेसी में जो है दिक्कत आ रही है। तो उस चीज़ को ओवरकम करने के लिए निपुण भारत इनिशिएटिव जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने लिया है। इसके साथ साथ आपको पता ही है न्यू एजुकेशन पॉलिसी जो है वो इम्प्लीमेंट होनी शुरू हो गई है, तो उसमें भी जो है आउटकम्स पे जो है ज़्यादा स्ट्रेस किया गया है कि बच्चे की अंडरस्टैंडिंग पे, बच्चे की इनोवेशन पे, रिसर्च पे जो है ज़्यादा जो है आप कह सकते हैं एक फोकस है कि हमें सिर्फ अच्छे जो वेल रेड नहीं चाहिए, we want well educated ह्यूमन रिसोर्स तो उसी चीज़ के लिए निपुण भारत प्रोग्राम शुरू किया था। तो अब इसके लिए, इसको मॉनिटर करने के लिए प्रोग्राम तो बना दिया। अब प्रोग्राम कितना अच्छा काम कर रहा है उस चीज़ को मॉनिटर करने के लिए जो है एक नेशनल स्टीयरिंग कमेटी बनाई गई है। इस नेशनल स्टीयरिंग कमेटी का जो है सेटअप कुछ इस तरह से रहेगा कि इसके चेयरमैन होंगे खुद एजुकेशन मिनिस्टर। अब ये मिनिस्टर जो कमेटी है ये किसके अंडर काम करेगी? मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के अंडर काम करेगी और मिनिस्टर ऑफ एजुकेशन जो हैं वो इसके चेयरमैन होंगे। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है it will be chaired by education minister Dharmendra Pradhan, ठीक है। और इनके मेंबर्स में कौन-कौन आएगा? Education secretary of UP, Gujarat, Karnataka and Sikkim. और इसके अलावा यूनियन स्कूल एजुकेशन सेक्रेटरी जो हैं, जो अगेन मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन में बैठते हैं, और इसके साथ साथ एनसीईआरटी के जो डायरेक्टर हैं, ये सब के सब इस कमेटी के मेंबर होंगे और इस कमेटी के चेयरमैन एजुकेशन मिनिस्टर होंगे। प्लीज़ ये याद रखिएगा। और एजुकेशन मिनिस्टर इस टाइम पे कौन है? मिस्टर धर्मेंद्र प्रधान, जो कि उड़ीसा से आते हैं, ठीक है। Let's move on to the next news. तो यहाँ पे एक Pragati OS, OS stands for operating system, तो ये कंप्यूटर से रिलेटेड न्यूज़ है, तो कभी एग्जाम में और एग्जामिनर पूछ सकता है। तो बेसिकली है क्या, जो जियो है, रिलायंस जियो है, वो अपने खुद के फ़ोन्स जो हैं वो नेक्स्ट ईयर लॉन्च कर रही है या आने वाले फ्यूचर में लॉन्च कर रही है। तो ये जो फ़ोन्स इन्होंने डिज़ाइन किए हैं, बनाए हैं, मैन्युफैक्चर कर रहे हैं इन इंडिया, इसके लिए इन्होंने अपना ही एक जो है ऑपरेटिंग सिस्टम निकाला है। अब जैसे अगर आप ज़्यादातर आज के टाइम पे फ़ोन्स देखें तो वो फ़ोन्स जो हैं या तो वो एंड्रॉयड बेस्ड होते हैं जो कि गूगल की तरफ से है एक ओपन सोर्स, ठीक है, या फिर वो फ़ोन्स जो हैं वो आईओएस बेस्ड होते हैं जो कि एप्पल के लिए होता है, ठीक है, या फिर जो है वो विंडोज़ फ़ोन हो सकते हैं जो माइक्रोसॉफ्ट बना रही है, ठीक है। इसके अलावा इन्होंने जो है अपने लिए एक Pragati OS डेवलप किया है और ये Pragati OS कोई अलग से नहीं है, but it is actually an Android based, ठीक है। तो ये एंड्रॉयड बेस्ड ऑपरेटिंग सिस्टम है, लेकिन इसमें फिर खासियत क्या है, फिर बनाया क्यों है, एंड्रॉयड सीधा क्यों नहीं लिया है? क्योंकि ये स्पेसिफिकली इंडिया के लिए डिज़ाइन किया गया है, मतलब इसमें इंडियन लैंग्वेजेस जितनी भी हैं उनके लिए और उसमें इंडियन कल्चर में जो भी है उस चीज़ के लिए ये सारा जो है स्पेसिफिकली डिज़ाइन किया गया है और इंडिया की नीड्स को, रिक्वायरमेंट्स को, सेंसिटिविटीज़ को समझते हुए इस सॉफ्टवेयर को जो है वो डिज़ाइन किया गया है। और रिलायंस जियो कह रही है जो हमारे नए फ़ोन्स आएंगे वो इसी ऑपरेटिंग सॉफ्टवेयर पे जो है बेस्ड होंगे।
ठीक है, तो ये एग्जामिनर आपसे पूछ सकता है कि ये Pragati OS जो है ये एक्चुअली है क्या। तो याद रखिएगा it is nothing but an operating system, but ये इंडिपेंडेंट ना होके किस पे बेस्ड है, ये एंड्रॉयड पे बेस्ड है, ये एंड्रॉयड पे बेस्ड है। तो जो भी फ़ोन्स होंगे उसमें गूगल की और जियो की जो सारी ऐप्स हैं वो ऑलरेडी प्री लोडेड आएंगी, ठीक है, वो ऑलरेडी प्री लोडेड आएंगी। ऑलराइट, नेक्स्ट न्यूज़ जो है वो है रजनी अन्ना को जो है मिला है Dadasahen Phalke अवार्ड फाइनली। तो रजनी अन्ना जो हैं उनको अब National Film Awards हुए थे दिल्ली में, तो National Film Awards में जो है चीफ गेस्ट थे vice president of India mister M Venkaiah Naidu. तो उन्होंने रजनीकांत को ये प्रेस्टीजियस Dadasahen Phalke अवार्ड जो कि फिल्म इंडस्ट्री में काफ़ी जो है लाइफ टाइम अचीवमेंट के लिए दिया जाता है, तो ये प्रेजेंट किया गया है। तो ये sixty seventh National Film Awards थे जो कंडक्ट किए गए थे। तो ये जो 2019 में मूवीज़ रिलीज़ हुई थी उनके लिए कंडक्ट किए गए थे, क्योंकि पिछले साल नहीं हो पाए थे ड्यू टू पेंडेमिक, ठीक है। तो इसमें जो है ये अब इन्होंने 2019 में जो फिल्म्स रिलीज़ हुई थी उनके लिए ये अवार्ड्स दिए गए हैं। तो यहाँ पे रजनीकांत को Dadasahen Phalke अवार्ड मिला है और उनके जो ये सन इन लॉ हैं यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये रजनीकांत के सन इन लॉ हैं धनुष, ठीक है। ये इनको मिला है बेस्ट एक्टर का अवार्ड। तो इनको जो ये अवार्ड मिला है बेस्ट एक्टर का, ये मिला है अपनी एक मूवी के लिए, और इनके साथ साथ जो बेस्ट एक्टर का अवार्ड शेयर किया गया है वो किया गया है मनोज बाजपेयी के साथ। तो यहाँ पे आप फोटोग्राफ में देख सकते हैं ये मनोज बाजपेयी साहब हैं, ठीक है। तो <coughs> सॉरी, तो धनुष को जो अवार्ड दिया गया है वो उनकी मूवी असुरन के लिए दिया गया है, मूवी असुरन। और मनोज बाजपेयी साहब को जो अवार्ड दिया गया है वो दिया गया है उनकी मूवी जिसका नाम था भोसले, भोसले नाम की मूवी के लिए मनोज बाजपेयी साहब को जो है अवार्ड दिया गया है, और असुरन के लिए धनुष को। इसके अलावा जो बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड है वो कंगना रनौत को दिया गया है। उनकी दो मूवीज़ के लिए उनको बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड दिया गया है। एक मूवी थी मणिकर्णिका, जिसमें उन्होंने जो है रानी लक्ष्मीबाई की जो है वो पोर्ट्रे किया था, और दूसरी उनकी मूवी थी पंगा, जिसमें उन्होंने एक रेलवे एम्प्लॉय की जो है वो रोल प्ले किया था, जो वापस जो है अपनी गेम में री एंट्री करते हैं। सो, ये थी आज की इम्पोर्टेंट न्यूज़, और इससे ज़्यादा कुछ एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट न्यूज़ जो है मुझे आज के न्यूज़पेपर में मिली नहीं है। हाँ, जाते जाते मैं आपसे एक टॉपिक ज़रूर डिस्कस करना चाहता हूँ। अभी अभी जो है माइक्रोसॉफ्ट की एक रिपोर्ट आई है, ठीक है। तो माइक्रोसॉफ्ट ने अपनी रिपोर्ट में कहा है कि रशिया ने जो है अब हैकिंग के लिए एक बहुत बड़ा जो है प्रोग्राम शुरू किया है, और उसमें उन्होंने एक एसवीआर जो ग्रुप है रशिया का, उसके बारे में बात की है कि ये हैकिंग का जो सारा प्रोग्राम है ये एसवीआर ग्रुप कर रहा है। इसमें जाते जाते उन्होंने एक अपनी रिपोर्ट में ये कहा है कि एक जो है solar wind hacking, solar wind hacking जो है ये टेक्निक है। एग्जामिनर आपसे ये पूछ सकता है कि ये सोलर विंड है क्या चीज़, with relation to computer what does solar wind stands for. तो आप याद रखिएगा कि ये एक हैकिंग की टेक्निक है, ठीक है। तो इसमें होता क्या है, बेसिकली एक बहुत सोफिस्टिकेटेड एफर्ट लगाया जाता है। जो सॉफ्टवेयर होते हैं ना, जो गवर्नमेंट एजेंसीज यूज़ करती हैं, उनको ही ऑल्टर कर दिया जाता है, या कोई बड़ी कंपनी कोई सॉफ्टवेयर वो कर रहे, वो यूज़ कर रही है। Let suppose, let let me give you an example कि let's say कि जैसे मैं यहाँ पे ये माइक्रोसॉफ्ट का वाइट बोर्ड यूज़ कर रहा हूँ अपने काम के लिए, ऐसे ही अगर कोई कंपनी कोई एक और सॉफ्टवेयर यूज़ कर रही है तो वो इसमें ही, इसके प्रोग्रामिंग में ही एक ऑल्टरेशन कर देंगे। उससे क्या होगा कि रशिया को जो है सारा एक्सेस मिल जाएगा कि वो क्या काम कर रहे हैं और कैसे काम कर रहे हैं। तो ये बेसिकली माइक्रोसॉफ्ट ने अपनी एक रिपोर्ट में कहा है, और माइक्रोसॉफ्ट ने ये भी कहा है कि ये हुआ नहीं है, ये एक्चुअली चल रहा है। सो, इसीलिए गवर्नमेंट्स को और जितनी भी गवर्नमेंट एजेंसीज हैं उन सबको जो है काफ़ी विजिलेंट रहने की ज़रूरत है, ठीक है। और ये एसवीआर जो ये बॉडी है, जो ये इंटेलिजेंस एजेंसी है, ठीक है, ये क्यों फेमस हुई थी, तो आपको याद होगा 2016 में एलिगेशंस लगाई गई थी कि जी यूएस का जो प्रेसिडेंशियल इलेक्शन है उसमें रशिया ने मेडलिंग की है, यानी रशिया ने जो है उसमें वो किया है, इन्वॉल्वमेंट थी उसकी, और उन्होंने जो है अपनी इन्फ्लुएंस करने की कोशिश की है वोटर्स को। तो वो जो डीएनसी थी उनकी, डेमोक्रेटिक नेशनल कमेटी जो थी उनकी, उनकी एक कन्वेंशन थी, तो उसमें जो उनके सर्वर में जो हैक किया था वो इसी ग्रुप ने हैक किया था। तो यही ग्रुप जो है फेमस था जिसने डेमोक्रेटिक नेशनल कमेटी की जो है वह वो कन्वेंशन को हैक करके और उसमें से इंफॉर्मेशन निकाली थी। ऐसा एलेजेडली है, ठीक है, तथाकथित रूप से ऐसा है, एग्जैक्टली ऐसा है या नहीं है वो अभी प्रूफ नहीं हो पाया, तो इन्वेस्टिगेशन चल रही है, इट इज़ जस्ट एलिगेशंस, ठीक है। तो बस मैं आपसे यही इंपॉर्टेंट चीज़ें डिस्कस करना चाहता कि सोलर विंड जो है ये एग्जामिनर आपसे पूछ सकता है कि with relation to cyber security और computer world what is solar wind, तो याद रखिएगा it is a kind of hacking.
जिसमें सॉफ्टवेयर को ही ऑल्टर कर दिया जाता है ताकि आपको जो है एक्सेस मिलता रहे, जो जो वो सॉफ्टवेयर यूज़ करेगा वो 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 जो है उन उन सब की साइबर सिक्योरिटी बहुत अच्छे से कॉम्प्रोमाइज़ हो जाएगी। ठीक है, so that was all for today's video. इसके अलावा अगर आपको कोई डाउट है या आप कोई क्लैरिफिकेशन चाहते हैं इन this video, इस वीडियो से रिगार्डिंग, तो you can type it in the comment section, we will definitely get back to you. And इसके अलावा कोई और टॉपिक सजेस्ट करना चाहते हैं on which on which a particular topic जिस पे आप चाहते हैं कि कोई एक डिटेल्ड जो है आपको एनालिसिस प्रोवाइड किया जाए, you can also suggest us the same in the comment section. ठीक है, एंड आई होप आपको आज की वीडियो में से कुछ सीखने को मिला होगा। So see you in the next video. Thank you.